Numerical 6, the magnitude of dot and cross product of two vectors is 6 square root 3 and 6 respectively. Find the angle between the vectors. Book में ये is missing था जिसकी वजह से क्वेश्चन सही नहीं समझ आता। अब याद रखें उनको जो सवाल दिया उसके मुताबिक डॉट प्रोडक्ट दो वेक्टर्स का आपके पास आंसर गिवन है सिक्स स्क्वायर रूट थ्री और Cross Product का आंसर गिवन है सिक्स, और आपको कहा जा रहा है एंगल फाइंड आउट करें उन दोनों के बीच में क्या है। तो ऐसे सवाल से डरना नहीं है, बहुत आसान है। गिवन क्या क्या आपके पास, आपके पास दो वेक्टर्स हैं, हम लोग एज्यूम कर लेते हैं एफ वन और एफ टू, उनका डॉट प्रोडक्ट है six into square root of three और उनका Cross Product है सिक्स, और फाइंड करना है इन दोनों के बीच में थीटा। तो स्टार्ट करते हैं। डॉट प्रोडक्ट क्या होता है बेसिकली, एफ वन और एफ टू का कॉस थीटा होता है, और ये मैंने आपको याद कराया था कि डॉट के भी तीन अल्फ़ाबेट्स हैं और कॉस के भी तीन अल्फ़ाबेट्स हैं और दोनों के बीच में ओ है, तो इससे याद रख सकते हैं। और Cross Product का मैंने आपको याद कराया था कि लफ्ज़ क्रॉस के आखिर में एस है तो क्रॉस साइन थीटा, तो Cross Product होता है साइन थीटा। तो पहले आप देखते हैं डॉट प्रोडक्ट क्या है, F one F two is equal to six square root three, इस तरह लिख लिया। अब इसको ओपन करेंगे, एफ वन एफ टू होता है F one F two, F one dot F two का मतलब होता है F one F two cos theta, और अब हम उनको कॉस थीटा को अगर उधर ले जाएँ तो क्या बन जाता है F one F two is equal to six square root three divide by cos theta. इसी तरह हम लोग Cross Product कर लेते हैं। Cross Product मैंने आपको बताया है कि वो होता है sine theta, F one F two का sine theta is equal to six, तो अगर साइन थीटा उधर ले जाएँ तो बन जाएगा F one F two is equal to six divide by sine theta. अब इन दोनों इक्वेशंस को देखें, इनकी लेफ्ट हैंड साइड इक्वल है F one F two F one F two, तो एफ वन एफ टू इसके भी बराबर है और एफ वन एफ टू इसके भी बराबर है। इसका मतलब है कि ये टर्म बराबर हुई इस टर्म के, तो हम इन दोनों को इक्वल लिख देते हैं। Six square root three divide by cos theta is equal to six divide by sine theta. अब इसको रीअरेंज करेंगे, साइन थीटा को इधर ले जाएंगे और सिक्स स्क्वायर रूट थ्री को इधर ले आएंगे। तो यहाँ पे कर लेते हैं, साइन थीटा इधर आ गया और ये इधर चला गया। अब क्या चीज़ इसमें कैंसिल आउट हो सकती है, सिक्स सिक्स आपस में कट जाएंगे और sine theta divide by cos theta क्या होता है, टेंजेंट थीटा। तो tangent theta is equal to one over square root three. Square root three की वैल्यू क्या होती है वन पॉइंट सेवन थ्री टू, और one divide by one point seven three two calculator से करेंगे तो आ जाएगा पॉइंट फाइव सेवन सेवन। थीटा मालूम करना है तो इस तरफ टेंजेंट ले जाएंगे तो टेंजेंट इन्वर्स हो जाएगा और tangent inverse of point five seven seven बन जाता है twenty nine point nine eight degree. Round off कर लेंगे तो ये हो जाएगा थर्टी डिग्री। यही आपके बुक में आंसर है। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, अगर आप चाहते हैं कि आपके टीचर ये वीडियोस बनाना कंटिन्यू रखें तो ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करके हौसला अफजाई किया करें, because मैंने होम पे ट्यूशन देना इसलिए तर्क किया कि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स का फ़ायदा हो सके।